हेलो दोस्तों स्वागत है सभी का जरा सोचिए कि आपने ऐसा लाइस टाइम कब फिल किया था कि आपका सारा फोकस अपने काम पर था और जो टाइम का ड्रेक है वो भी सायद आप बुल गए थे और आपको सिर्फ अपना काम और आप ही है इस दुनिया में ऐसा फिल हुआ था सारा फोकस कोई काम पर या फिर कोई एक्टिविटी में था और डिस्ट्रेक्शन लेवल कम से कम हो गया था क्या आपको कभी ऐसा फिल हुआ था तो आप में से काफी सारे लोग कहेंगे हमें ऐसा फिल हुआ था और काफी कहेंगे नहीं भी राइट जब आप इस प्रकार के स्टेट में चले जाते है जहाँ पर डिस्ट्रेक्शन लेवल जीरो हो जाता है इस स्टेट ओफ माइंड को कहते है फ्लो स्टेट इस स्टेट ओफ माइंड में सारा फोकस अपनी एक्टिविटी या फिर अपने काम पर रहता है और इस स्टेट में आपको कोई काम करने के लिए अपने आपको फोर्स नहीं करना पड़ता बलकि सब कुछ automatically होता है और आपने कितने hours काम किया उस बात का आपको अंदाजा भी नहीं रहता तो flow state में इंसान extremely productive बन जाता है और काफी great feel करता है हम में से काफी सारे लोग relaxation को ही अपना happy state समझते हैं लेकिन research यह सामने आई है कि जब भी कोई इंसान flow state में होता है तो काफी great feel करता है और काफी productive भी बन जाता है तो सवाल यहां आता है कि flow state में हम काफी खुछ रह सकते हैं और productive भी बन सकते हैं तो flow state को हम हासिल केसे करें राइट तो दोस्तो flow state को हासिल करने के लिए distraction level को कम से कम करना पड़ेगा और flow state को जो बातें triggered करती है जो method triggered करती है उसे follow करना पड़ेगा अपने distraction को कम से कम कैसे करें और एसी कौन सी चीज़ है एसी कौन सी method है जिससे flow state को हम trigger कर सकते हैं वो सब बाते में आपको किसी और वीडियो में बताऊंगा तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और आगे ऐसे ही science and informative वीडियो को देखने के लिए science flow channel को subscribe करें और जो साथ में बेल आइकन बटन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि नए वीडियो की notification आपको मिलती है